नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GK mahakumbh में। दोस्तों, राजस्थान GK की जो सीरीज हमारी चल रही है, इसमें हमने अभी तक 2050 प्रश्नों को कंप्लीट कर लिया है और 50 प्रश्नों को आज भी देखेंगे। डेली ये रूटीन चलता रहेगा 50-50 प्रश्नों का, और ये 10 मिनट में आप टॉप 50 क्वेश्चन देखेंगे। तो अगर पसंद आए तो आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। निम्नलिखित झीलों में से कौन सी झील मीठे पानी की झील नहीं है? यहाँ पे नहीं पूछ रहा है, तो पंचपदरा नहीं है, ये खारे पानी की है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न हमारा है, राजस्थान के किस लोकवाद्य को जयू ज हार्प भी कहा जाता है? जयूज हार्प भी कहा जाता है, तो मोरचंग को कहा जाता है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, वर्ष 2011 में राजस्थान में ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत था। वर्ष 2011 में प्रतिशत क्या था? तो 75.1, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, आर्थिक समीक्षा 17-18 के अनुसार 2016-17 में राजस्थान की 11-12 की स्थिर कीमतों का सकल राज्य घरेलू उत्पादन में कृषि का योगदान था। कृषि का योगदान कितना था? तो 25%, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, कौन सी मृदा को ऊसर, रेह, अल्कलाइन आदि के रूप में जाना जाता है? तो लवणीय मिट्टी को, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, शेखावटी प्रदेश के कौन से जिले में कोई भी नदी नहीं पाई जाती है? तो चूरू में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा आर्थिक एवं सांख्यिकी निदेशालय राजस्थान का कार्य नहीं है? ऑप्शन बी, आंकड़ों के संग्रह एवं संकलन में द्विगुणन। अगला प्रश्न, राजस्थान में परमाणु ऊर्जा परियोजना कहाँ स्थित है? तो रावतभाटा, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, वर्तमान राजस्थान के कौन से क्षेत्र महाभारत काल में जांगल देश के नाम से जाना जाता था? तो बीकानेर जोधपुर को, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, बीकानेर की गायिका अल्लाह जिलाबाई किस राग गाने के लिए प्रसिद्ध थीं? अल्लाह जिलाबाई जो है या इनका किस क्षेत्र में था? तो मांड गायक में, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, कौन सी नदी मृत नदी के नाम से जानी जाती है? मृत नदी के नाम से घग्गर को जाना जाता है, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, मजार ए फखरी निम्न में से किस जिले में स्थित है? निम्न में से किस जिले में स्थित है? अगला right answer option C Dungarpur में है। अगला प्रश्न, निम्न में से किस वर्ष में राजस्थान में पेटेंट सूचना केंद्र यानी कि पीआईसी की स्थापना की गई थी? उन्नीस सौ अंठानवे में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, राजस्थान का कौन सा लोक नाट्य मेरू चाट्य के नाम से जाना जाता है? तो गौरी, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही सुमेलित नहीं है? नहीं कह रहा है तो अलवर, लालदास व्यास ये सुमेलित नहीं है, बाकी सिरोही, करौली, जैसलमेर ये तीनों जो है सही सुमेलित हैं। अगला प्रश्न, जहाँ प्रतिवर्ष कृषि सॉरी जहाँ प्रतिवर्ष प्राकृतिक रूप से मिट्टियों का नवीनीकरण होता है वह क्षेत्र है या वह क्षेत्र क्या कहलाता है? तो खादर प्रदेश, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, हुरडा सम्मेलन का आयोजन निम्न में से किस वर्ष में किया गया था? हुरडा सम्मेलन का तो सत्रह सौ चौंतीस में किया गया था, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, कटे हुए कान तथा जटा निम्न में से किसका परिचयात्मक प्रतीक होता है? तो औघड़ जोगी, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, राजस्थान में डब्ल्यू I P के लिए आधार वर्ष किस वर्ष से लिया गया है? तो ऑप्शन ए उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार। अगला प्रश्न, कर्नल कर्नल जेम्स टॉड ने हिंदू ओलंपस किसे कहा है? माउंट आबू को, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, पीपल पन्ना है, पीपल पन्ना क्या है? तो स्त्रियों के सॉरी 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 स्त्रियों के जो है कान का आभूषण है, ऑप्शन बी, गले का नहीं, कान का आभूषण है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, राजस्थान राज्य पथ परिवहन निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौंसठ में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा जिला माही हाई रूप से संबंधित नहीं है?
संबंधित नहीं है। डूंगरपुर, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, श्रीमती वसुंधरा राजे राजस्थान की प्रथम बार मुख्यमंत्री के मध्य रही, यानी कि कब से कब रही? तो 2003 से 2008 के बीच में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, निम्न कथनों पे विचार करना है यहाँ पे, तो इसको मैंने छोटा कर दिया है ताकि आपको एकदम से साफ दिखाई दे। निम्न कथनों पे जो है विचार करना है इसमें। तो लोकसभा में राजस्थान के कुल 25 सदस्य हैं, ये भी ठीक है। और लोकसभा में राजस्थान से अनुसूचित जाति की जो है चार सीटें हैं, वह अनुसूचित जाति की जो है तीन सीटें आरक्षित हैं। ये एक नंबर और तीन नंबर सही है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, भारत में संस, भारत के संसद में शामिल है, कौन कौन शामिल है? तो ऑप्शन ए राष्ट्रपति व राज्यसभा एवं लोकसभा। अगला प्रश्न है, लोकसभा के बारे में निम्न कथनों में से एक असत्य है, पता करना है इसमें से कौन सा है। तो यही क्वेश्चन राइट है इसका। एंग्लो एंग्लो इंडियन चुने हुए जो है दो सदस्य हैं इसमें, यही असत्य है। अगला प्रश्न है, ग्राम स्तर पर प्रतिनिधिक प्रजातंत्र किसके द्वारा जो है लागू किया गया वह है? तो ग्राम सभा के द्वारा, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के इतिहास में सबसे ज़्यादा विवाद विवादित जो है संविधान संशोधन कौन सा था? तो बयालीसवां संशोधन जो था वो सबसे ज़्यादा विवादों में रहा। अगला प्रश्न है, किस संविधान संशोधन ने भारत में प्राथमिक शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया? तो छियासीवां, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया के समय मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? एक सौ चौरासी लाख, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, राजस्थान की किस रियासत को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था? विश्व का आठवां आश्चर्य कहा था, तो जैसलमेर को, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, कांगड़ कांड किस प्रजा मंडल आंदोलन के दौरान घटित हुआ था?
तो बीकानेर प्रजामंडल, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, अंग्रेजों ने अपनी शपथ भंग की है, क्या उन्हें अवध पर अधिकार नहीं किया? अतः उन्हें यह अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि भारतीय अपनी शपथ का अनुपालन करें। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के संदर्भ में यह स्टेटमेंट जो है किसने कहा था या किसका था? तो ऑप्शन ए मोहम्मद अली बेग के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तत्ववाद्य नहीं है? सतारा, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, अनाज रखने के बड़े मृद भांड जिन्हें गोरे बंकोठ कहा जाता था किस प्राचीन सभ्यता से प्राप्त हुए हैं? तो आहड़ से, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, राजस्थान में अलानिया के प्राग ऐतिहासिक चित्रों की खोज किसने की थी? अलानिया के प्राग ऐतिहासिक चित्रों की खोज जो है किसने की थी? तो डॉक्टर जगत नारायण, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, मारवाड़ में वीरता साहित्य सेवा के लिए सिरोपाव देने की परंपरा रही थी, सर्वोच्च सिरोपाव कौन सा था? सर्वोच्च सिरोपाव कौन सा था? हाथी सिरोपाव, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, मोहम्मद बादशाह अपनी विजयों में से आधी के लिए राठौर राठौरों की एक लाख तलवारों तलवारों के एहसानमंद थे, यह कथन है। यह कथन जो है किसका है? तो कर्नल टाड का, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, मंदिर स्थापत्य की भूमि शैली किस स्थापत्य शैली की उपशैली है? तो नागर शैली, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, बादशाह ने मेरवाड़ के महाराणा को आपस में समझौते से अधीन किया था, न कि बल से, यह कथन आ, किसने कहा है? यह कथन जो है किसका था? बादशाह ने मेरवाड़ के राणा को आपस के समझौते से अधीन किया था, न कि बल से, यह कथन किसका था? तो सर थॉमस रो का, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, राजस्थान में उदरिया पंथ किसने प्रचलित किसमें जो है प्रचलित है? तो भीलों में, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, गुब्बारा नुसरत नागफली गजक किसके नाम है? ये जो नाम है गुब्बारा, नुसरत, नागफली, गजक किसके नाम है? तो ये जोधपुर में रखी गई तोपों के नाम है, जोधपुर दुर्ग की तोपों के नाम है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, जोधपुर किले में पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना किसने की थी? तो मान सिंह ने, ऑप्शन सी।
अगला प्रश्न है, राजस्थान की संस्कृति में मुगधड़ा क्या है? राजस्थान की संस्कृति में जो है मुगधड़ा क्या है? तो ये भोजन पकाने के लिए लकड़ियां जो विनायक स्थापना के पश्चात लाई जाती हैं, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न, एक एक इकतीस संदा रुपया राजस्थान की कौन सी टकसाल में बनता था? इकतीस संदा रुपया राजस्थान की कौन से टकसाल में बनता था? तो कुचामन में, ऑप्शन डी। अगला प्रश्न, मुगल सम्राट शाहजहां के समय से ही प्रसिद्ध नाहर नृत्य की खेलने की परंपरा जो है कहाँ प्रचलित है? कहाँ प्रचलित है? तो ऑप्शन ए मांडल में। अगला प्रश्न, आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात कब किया था? तो उन्नीस सौ उनचास में किया था, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न, रियासतों से संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए रियासत विभाग की स्थापना कब की गई थी? पाँच जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, मेवाड़ पुकार 21 सूत्री मांग पत्र का संबंध किससे था? मांग का संबंध जो है किससे था? ऑप्शन डी मोतीलाल तेजावत से था। तो दोस्तों हमारे 50 प्रश्न कंप्लीट हो गए। इसमें हमने जो है टोटल 2750 प्रश्नों को जो है रखा है और ये राजस्थान के किसी भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे, इसको पूरा देखिए। अगर इसकी पीडीएफ आपको चाहिए तो मेरे लिए मेरे जो है टेलीग्राम पे आप जुड़ जाइए और जो है आप मात्र जो है पच्चीस रुपया पे करके इसे जो है आप ले सकते हैं 2750 प्रश्नों को मात्र पच्चीस रुपये में, और भी सिर्फ एक छोटा सा चार्ज रखा गया है आपके लिए, तो आप इसे ले सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, ख्याल रखिए, धन्यवाद।